बॉलिवुड इंडस्ट्री में आपको यूं तो कई अभिनेत्रिया मिल जाएंगी जो अपनी खूपसूर्ती और अभिनेत्रिया के लिए जानी जाती हैं लेकिन 80 और 90 का दशक वो दोर रहा है जिसमें कई ऐसे अभिनेत्रियों ने कदम रखा जिन्होंने बॉलिवुड को एक अदगी मुकाम दिया और अपनी खूपसूर्ती से लेकर अपने अभिनेतक से खूप तारीफ हैं हासिल की और इन अभिनेत्रियों ने आज बॉलिवर्ड में अपना मुकाम हासिल कर लिया है जिन्हें किसी भी पहचान की जरूरत नहीं है लेकिन दोस्तों आप इन अभिनेत्रियों के बारे में तो सब जानते होंगे पर क्या आप इनके life partners के बारे में जानते हैं जो इनहें बेहत प्यार करते हैं और हमेशा ही इनहें support करते आए हैं और आज अपनी field में इनके partner काफी successful भी हैं तो चलिए जानते हैं कि आखिर कौन हैं वो अभिनेत्रिया और उनके real life partners साथ इंडस्ट्री से लेकर बॉलिवर इंडस्ट्री तक अपनी पहचान बना चुकी अभिनेत्री रंभा भी उन अभिनेत्रियों की लिस्ट में शुमार हैं जिन्होंने ना सिर्फ अपनी खूपसूरती बलकि अपने अभिने से भी हर किसी को अपना दीवाना बनाया है जिन इनके साथ इन्होंने साल 2010 में शादी की थी आपको बता दे इनके पती प्रोफेशन से एक कैनड़ा बेस्ट बिजनस्मान है जो की बिजनस फील्ड में एक जाना माना नाम है अपने दोर की बहतरी नभिनेतरी रही मिनाकशी शिशादरी जिन्होंने ना सिर्फ अपनी खूपसूरती से बलकि अपनी आक्टिंग से भी हर किसी को अपना दीवाना बनाया इन्होंने जितनी भी फिल्मों में काम किया है उन फिल्मों में इनके आक्टिंग को काफी सरा हभी गया है लेकिन अगर बात करें इनके निजी जीवन के बारे में तो इन्होंने हरी मैसूर से साल 1995 में शादी की थी और शादी के बाद अपनी खुशाल जिन्दगी बिताने के लिए ये यूएस चली गई थी शादी के बाद इनके दो बच्चे हुए जिन में बेटे का नाम जौश और बेटी का नाम केंटरा है आपको बता दें के पती यूएस बेस्ट इवेंट्स बांकर है और वहाँ इनका बहुत नाम है नमबर थ्री अश्विनी भावे नभे के दशक की खुबसूरत अदाकारा अश्विनी भावे अपने जमाने की बहतरीन अभिनेतरी रही है जिन्होंने अपनी फिल्मों से जितनी प्रसिद्धी हासिल की है उतनी ही अपनी आक्टिंग को लेकर भी इन्होंने सफलता के जंडे गारे हैं यही वज़ा है कि आज इन्हें किसी पहचान की ज़रूरत नहीं लेकिन अगर बात करें इस दमदार अभिनेतरी के रेल लाइफ पती के बारे में तो इनके पती का नाम किशोर बोपरडिकर है जिनसे इन्होंने काफी सालों पहले शादी की थी और आज इनके दो प्यारे प्यारे बच्चे भी हैं जिनके साथ ये इंडस्ट्री से दूरी बना कर काफी खुशाल जीवन बिता रही हैं आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इनके पती प्रोफेशन से एक सॉफ्ट्वेर इंजिनियर हैं और अपनी फील्ड में काफी अच्छी सफलता हासिल कर चुके हैं बॉलिवर की बेहत खुबसूरत और चिल्बुली अदाकारा पदमीनी कोलहपुरी जिन्होंने सत्तर और असी के दशक में बॉलिवर पर अपनी खुबसूरती और अपने अभिने का जादू सब के दिलों पर बिखे रहा था जहां ये अक्ट्रिस फिल्मों में अडल्ट सीन्स देने तक से कतराती नहीं थी वहीं अपनी फिल्मों में कई बार बोल्ट सीन्स भी दे चुकी है लेकिन अगर बात करें इनके पती के बारे में तो इनके पती का नाम प्रदीप शर्मा है जिनहें टूटू के नाम से भी जाना जाता है इन्होंने इनसे साल 1986 में शादी की थी ओर इस शादी से इन्हें एक बेटा प्रयांक शर्मा भी है जिन्होंने हाल ही में बॉलिवर में अपना डेब्यू किया है आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इनके पती एक जाने माने डारेक्टर और प्रेडियूसर और आक्टर रह चुके हैं जिन्होंने ऐसा प्यार कहां, अमीरी गरीबी, राज कुमार, मर मिटेंगे और घरवाली बाहर वाली जैसी कई हिट फिल्मों का निर्मान किया बॉलिवड की बहतरीन अभिनेत्री सल्मा आगा एक ऐसा नाम है, जिन्होंने अपनी पहली फिल्म निकाह से बॉलिवड में अपनी अलग पहचान बना ली थी जो ना सिर्फ अपनी खुपसूरती बलकि अपने अभिने के लिए भी जानी जाती रही है इन्होंने अपने दौर में बॉलिवड को एक से बढ़ कर एक फिल्म में दी है वही अगर बात करें इस अभिनेत्री के रियल लाइफ पती के बारे में तो इनके पती का नाम रहमत खान है जिनसे इन्होंने साल 1989 में शादी की थी शादी के बाद इनसे इन्हें दो बच्चे भी हुए जिनका नाम शाशा आगा और अली आगा खान रखा गया है शादी के कुछ सालों बाद इन दोनों के बीच आपसी मद्भेध होने के चलते इनका तलाग हो गया था आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इनके पती प्रोफेशन से एक स्कौश खिला रही है तो दोस्तों आपको इन अभी नेत्रियों में से किस अभी नेत्री की जोड़ी उनके लाइफ पार्टनर के साथ सबसे ज्यादा पसंद आई आप हमें उनका नाम कमेंट बॉक्स में लिख कर जरूर बताएं साथ ही बॉलिवूर इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी ही मसालेदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें